नमस्कार, आपका स्वागत है। हमारे हिंदू धर्म में किसी भी शुभ कार्य से पहले दीपक जलाया जाता है। घर में सुबह शाम होने वाली पूजा में भी दीपक जलाने की परंपरा है। वास्तुशास्त्र में दीपक जलाने के संबंध में कई नियम बताए गए हैं। अगर हम वास्तु के अनुसार सही दिशा में और सही स्थान पर दीपक लगाते हैं और दीपक की लौ सही दिशा की ओर रखते हैं तो इसके शुभ फल प्राप्त हो सकते हैं। लेकिन अगर दीपक की लौ गलत दिशा में रखी जाए तो इसके अनिष्ट परिणाम भी हो सकते हैं। इसलिए दीपक जलाते समय कुछ बातों का खास ध्यान रखना चाहिए। इसलिए आज हम आपको बताने जा रहे हैं दीपक जलाते समय कौन सी बातों का विशेष तौर पर ध्यान रखना चाहिए। दोस्तों, शास्त्रों में कहा गया है कि दीपक अज्ञानता के अंधकार को हटाकर ज्ञान के प्रकाश से जीवन को रोशन करता है, दरिद्रता का नाश कर जीवन में सुख और समृद्धि लेकर आता है। दीपक हमारे अज्ञान को दूर करके पूर्ण ज्ञान प्राप्त करने का संदेश देता है। दीपक अंधकार दूर करता है। मिट्टी का दिया मिट्टी से बने मनुष्य शरीर का प्रतीक है और उसमें रहने वाला तेल अपनी जीवन शक्ति का प्रतीक है। मंदिर में आरती करते समय दिया जलाने के पीछे यही भाव है कि भगवान हमारे मन से अज्ञान रूपी अंधकार दूर करके ज्ञान रूपी प्रकाश फैलाए। दीपक अनेक प्रकार के होते हैं, जैसे चांदी के दीपक, मिट्टी के दीपक, लोहे के दीपक, तांबे के दीपक, पीतल या किसी अन्य धातु से बने दीपक, आटे से बना हुआ दीपक, ऐसे कई प्रकार के दीपक हैं। लेकिन मिट्टी के दीपक सबसे अधिक शुभ माने जाते हैं, इसलिए हो सके तो मिट्टी के दीपक का इस्तेमाल करें। आइए आपको बताते हैं दीपक कौन सी दिशा में लगाना सही होता है। अगर दीपक की लौ आप पूर्व या उत्तर दिशा में रखते हैं तो आयु और धन में वृद्धि की मनोकामना पूर्ण होती है। सूर्यदेव की पहली किरण के साथ ही नई आशा और उम्मीदों की किरणें भी फूटती है। पूर्व दिशा में यदि दीपक की लौ रखे तो इससे आयु में वृद्धि होती है। दीपक की लौ उत्तर दिशा की ओर रखने से धन लाभ होने के योग बनते हैं। यदि आप अपने व्यवसाय में लाभ, वेतन में वृद्धि आदि प्रकार के धन लाभ की मनोकामना के लिए दीपक जला रहे हैं तो ध्यान रहे इसकी लौ उत्तर दिशा हो। उत्तर दिशा में दिए की लौ रखना धन वृद्धि के लिए लाभकारी माना जाता है। ये माँ लक्ष्मी की दिशा मानी जाती है। लेकिन भूल से भी दीपक की लौ पश्चिम अथवा दक्षिण दिशा की ओर ना रखे। पश्चिम दिशा की ओर दीपक की लौ रखना दुखदायी होता है और आपको कष्ट सहने पर मजबूर होना पड़ सकता है। साथ ही दक्षिण दिशा की ओर दीपक की लौ होना नुकसानदायक माना गया है। इससे परिवार के मुख्य व्यक्ति को धन की हानि का सामना करना पड़ सकता है। रोज शाम को तुलसी के पास दीपक जलाना अत्यंत शुभ माना गया है। इससे परिवार में सुख समृद्धि बनी रहती है और कभी धन की हानि का सामना करना नहीं पड़ता। रोगों से मुक्ति के लिए प्रतिदिन सूर्य देव के चित्र के सामने दीपक जलाना चाहिए। अच्छे जीवन साथी की प्राप्ति के लिए भगवान श्री कृष्ण के आगे दीपक जलाएं। बुरे सपनों का डर सताता है तो सोने से पहले हनुमान जी के पंचमुखी स्वरूप के आगे दिया जलाएं और हनुमान चालीसा का पाठ करें। घर के मंदिर की उत्तर दिशा में धन के देवता कुबेर की मूर्ति स्थापित करें। पैसे से जुड़ी सभी समस्याएं प्रतिदिन दीपक लगाने से हल हो जाएंगी।
घर और कार्यस्थान पर भगवान श्री गणेश की मूर्ति स्थापित करें और दिन का आरंभ होते ही उनके सामने दीपक लगाएं। राम दरबार के आगे प्रतिदिन दीपक लगाने से परिवार में सुख शांति बनी रहती है। अगर आपके घर में आर्थिक तंगी चल रही है तो इस तंगी से मुक्ति पाने के लिए आपको रोजाना आपके घर के देवालय में शुद्ध घी का दीपक जलाना चाहिए। रोजाना दीपक जलाने से घर की आर्थिक स्थिति में सुधार आ जाएगा। सूर्य देवता को प्रसन्न करने के लिए आप रोजाना सरसों के तेल का दीपक जलाएं। इस उपाय को करने से आपके घर में हमेशा सूर्य देवता की कृपा बनी रहती है। यदि आपका शनि ग्रह कमजोर है तो आपको नियम पूर्वक शनि ग्रह को प्रसन्न करने के लिए तिल के तेल का दीपक जलाना चाहिए। अपने पति की लंबी आयु की मनोकामना को पूर्ण करने के लिए महिलाओं को अपने घर के मंदिर में महुए के तेल का दीपक प्रज्वलित करना चाहिए। अगर किसी व्यक्ति के राहु और केतु दोनों ग्रह की दशा खराब हो तो उसे प्रतिदिन मंदिर जाकर अलसी के तेल का दीपक जलाना चाहिए। इस उपाय को करने से राहु और केतु ग्रह शांत हो जाते हैं। किसी केस या मुकदमे को जीतने के लिए दीपक जलाना शुभ होता है। किसी मुकदमे में जीत हासिल करने के लिए भगवान के आगे पांच मुखी दीपक जलाएं। हनुमान जी की पूजा करने के लिए तथा उनकी कृपा आप पर सदैव बनी रहे, इसलिए तिन कानों वाले दीपक का प्रयोग करना चाहिए। हनुमान जी की आराधना करने के लिए दीपक को जलाने के लिए चमेली के तेल का प्रयोग अवश्य करें। तो दोस्तों, ये थी दीपक से जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण बातें। अगर ये जानकारी आपको पसंद आई तो हमें कमेंट में अवश्य बताएं। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आप ऐसी आध्यात्मिक जानकारी वाले वीडियो देख सके। धन्यवाद।